अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपसे बहुत ही अच्छा हेयर ऑयल शेयर करने वाली हूँ, जिसे लगाने से आपके बाल बहुत ही ज़्यादा मोटे भी हो जाएंगे, आपके बाल भी बहुत अच्छे से बढ़ेंगे और आपके हेयर फॉल को भी ये बहुत ही अच्छे से कंट्रोल करेगा। तो चलिए देखते हैं कि किस तरह से इस ऑयल को बनाना है। ऑयल बनाने के लिए यहाँ पर मैं ले रही हूँ 300 एम एल जितना पैराशूट कोकोनट ऑयल। आप कोकोनट ऑयल से बनाएंगे ये बहुत ही अच्छा होता है और बहुत ही आसानी से मिल जाता है और हमारे बजट में भी आता है। और उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी दो फ्रेश एलोवेरा जेल। तो ये एलोवेरा जेल को आप अच्छे से वॉश कर लीजिए और ये साइड के जो भी कांटे हैं उसे आपने अच्छी तरह से निकाल लेना है और इसे छोटे-छोटे पीसों में कट कर लेना है। तो अगर आप इसे छोटे-छोटे पीस में कट करेंगे तो ये ऑयल के अंदर बहुत ही अच्छे से फ्राई होगा और इसकी जो भी गुडनेस है वो ऑयल के अंदर अच्छे से आ जाएगा। तो आपने इसीलिए पतला पतला पीसेस में अच्छे से इसको कट करना है। तो अभी इसे अच्छे से कट कर लीजिए। तो अभी जैसे कि आप देख रहे हैं ये साइड का कटा है जो फटाफट से आपने निकाल देना है और इसे छोटे-छोटे पीस में कट कर लेना है। तो मैं जब इसे कट करी थी तब झाड़ में से आप जब निकालते हो तो इसके नीचे जो येलो पार्ट होता है तो आपने उसको अच्छे से हटा देना है। उसके अंदर पॉइजन होता है तो वो हमारे बालों के लिए अच्छा नहीं होता है। तो आप जब भी एलोवेरा का इस्तेमाल करें तो जो येलो पार्ट होता है उसे आपने निकाल देना है और उसके बाद ही इसका इस्तेमाल करना है। तो ये इस तरह से मैंने छोटे-छोटे पीसों में कट कर लिया है और आप इसके अंदर मतलब ऑयल जब गर्म हो जाएगा तो अब आप इसके अंदर ऐड कर दीजिए। तो ये अच्छे से इसके अंदर फ्राई हो जाएगा। उसके बाद हम धीरे-धीरे एक-एक चीज़ों को इसमें ऐड करते जाएंगे जिससे हमारे ऑयल जो है वो एकदम पावरफुल ऑयल बन जाए, जिससे हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा बेनिफिट करे। और उसके बाद मैं इसमें हिबिस्कस लीव्स डाल रही हूँ। ये पत्ता आप 10 या 12 जितना भी चाहे डाल सकते हैं। और इसके अंदर मैं थोड़ा सा लौंग ऐड कर रही हूँ, 6 से 7, और थोड़ा सा मेथी दाना 4 टीस्पून जितना मैं ऐड कर रही हूँ, और थोड़ा सा करी लीव्स यानी कि कड़ी पत्ता। ये सारी चीज़ें हमारे बालों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। तो मैं मस्टर्ड सीड्स भी ऐड कर रही हूँ। और जो रोज़मेरी है, रोज़मेरी तो बहुत ही ज़्यादा कमाल करता है हमारे बालों को बढ़ने में, हमारे जड़ों को स्ट्रॉन्ग करने में और हमारे बालों में शाइन ऐड करने में इसका काम बहुत ही ज़बरदस्त होता है। सभी चीज़ बहुत ही अच्छे हैं अपने अपने जगह पे, लेकिन हमारे बालों के लिए तो सभी को मिलाकर एक पावरफुल सा हम तेल बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं एलोवेरा कितना अच्छे से ये पक रहा है। और अब आप थोड़ी देर के बाद देखेंगे तो मैं इसे 20 मिनट तक का लो फ्लेम में पका रही हूँ ताकि जो एलोवेरा है वो अच्छे से गल जाए और तेल के अंदर इसके सारे गुडनेस आ जाए। तो आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छे से ये सारा चीज़ पक चुका है। तो मैंने 20 से 25 मिनट पकाया है इसे और इसे ठंडा होने के बाद तुरंत ही इसे छान लीजिए।
और इसको भी हम वेस्ट नहीं करेंगे, इसका भी हम पेस्ट बनाकर बालों में लगा लेंगे। इससे भी आपके हेयर फॉल को भी कंट्रोल करेगा और आपके बालों में शाइन भी बहुत ज़्यादा ऐड करेगा। तो इसे बिल्कुल भी वेस्ट मत कीजिए और इसका भी इस्तेमाल कीजिए।
तो हमारे ये पावरफुल ऑयल बनके तैयार है। तो अभी हम इसे अप्लाई कर लेते हैं बालों में। ये हल्का सा गर्म है। तो मैं अभी बालों में अच्छे से इसे अप्लाई कर लूँगी। और ऑयल लगाना कितना ज़्यादा ज़रूरी होता है, जैसे कि गर्मियों में तो सभी लोग हैं ना बहुत अच्छे से अपने बालों में तेल लगा लेते हैं, क्योंकि सभी लोग का कहना है कि गर्मियों में, में तेल लगाने से सर ठंडा रहता है, तो गर्मियों में तेल लगाना बहुत ज़रूरी है। तो उसी तरह विंटर में भी हमें तेल लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हमारे जो स्कैल्प है वो बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं। तो विंटर में भी हमें तेल लगाना चाहिए, मतलब हर सीज़न में हमारे बालों में तेल लगाना चाहिए। ऐसा नहीं कि सिर्फ गर्मियों में सर ठंडा रखने के लिए तेल लगाना चाहिए, हमें हर सीज़न में तेल लगाना चाहिए ताकि हमारे बालों का स्कैल्प जो है वो नरिश रहे और आपके बालों को ये हेल्दी रखे। आपके बालों में एक शाइन आ जाएगा, आपके बालों को ये बहुत ही ज़्यादा मजबूत रखता है, आपके बालों को गिरने से रोकता है। तो हर सीज़न में हमें अपने बालों में तेल लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये हमारे बालों का एक खाना है जो हम हमेशा इसे खिलाना चाहिए। इसीलिए हमें अपने बालों पे रोज़ तेल लगाना चाहिए। मतलब जब भी आप हेयर वॉश करते हैं तो हर टाइम इसका इस्तेमाल करना ज़रूरी है। सिर्फ गर्मियों में हमें बालों में तेल नहीं लगाना चाहिए, सर्दियों में भी बालों में तेल लगाना चाहिए और हल्का गर्म करके लगाना चाहिए, जिससे आपका बालों का नरिशमेंट भी आ जाए और आपके स्कैल्प का जो सर, ब्लड सर्कुलेशन है वो भी ज़्यादा अच्छा से इम्प्रूव हो जाए। तो आपने इस तरह से लगा लेना है, थोड़ा हल्के हाथ से इसे मसाज कर लीजिए ताकि आपके आ, मतलब बाल में अच्छे से ऑयल भी लग जाए और आप अपने आप को रिलैक्स भी फील कर सके। तेल लगाकर आपने अगर एक घंटा रख सकते हैं तो एक घंटा रखिए, अगर आप ओवरनाइट रख सकते हैं तो ओवरनाइट भी रखिए। अगर आपको आ, सर में सर्दी होने का टेंशन हो रहा है तो आप इसे एक घंटे में ही शैम्पू और कंडीशनर से वॉश कर लीजिए। तो इस तरह से अगर आप तेल बनाएंगे तो ये आपके बालों को बहुत ही अच्छे से कंडीशनिंग भी करता है। आपके अगर बाल बहुत ही ज़्यादा रफ़ हो गए हैं तो इसे स्मूथ एंड मुलायम कर देगा, क्योंकि जो हमने इसके अंदर एलोवेरा और हिबिस्कस का पत्ता मिलाया है तो वो आपके बालों को बहुत ही अच्छे से कंडीशनिंग करता है, आपके बालों में एक बहुत ही अच्छा शाइन ऐड करता है। अच्छे रिजल्ट पाने के लिए आपने इसे हफ्ते में दो बार ज़रूर लगाइए, आपके हेयर फॉल को कंट्रोल करेगा, साथ ही साथ आपके बालों को ये मोटा करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। तो इसे लगाना शुरू कर दीजिए और अपने बालों को एकदम हेल्दी रखिए। आज का आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए। इंशाल्लाह मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। अल्लाह हाफिज़।